हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ हिंदी साहित्य की एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी शेयर करने वाले हैं। आपने बहुत बार सुना होगा कि ये रचना इस व्यक्ति की है, ये रचना इस व्यक्ति की है, परंतु हिंदी साहित्य में बहुत सारी रचनाएं ऐसी भी हैं जो बिल्कुल एक दूसरे जैसी हैं, बिल्कुल सेम नाम से रचनाएं लिखी गई हैं। आज वो हम आपको बताने जा रहे हैं क्योंकि परीक्षा में कभी-कभी इसमें कंफ्यूजन हो जाती है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दीपशिखा। सबसे पहले नाम है आपका दीपशिखा। आप सभी को पता होगा महादेवी वर्मा जी की ये रचना है, काव्य है। और ये जो दीपशिखा है ये उनके एक सबसे प्रमुख काव्य संग्रह है यामा का भाग है, जिसे ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला हुआ है। लेकिन बिल्कुल इसी नाम से रेवती शरण शर्मा जी ने भी रचना लिखी हुई है। तो ऑप्शन में अगर आपको आए तो कंफ्यूज मत होइएगा। उसी प्रकार कठपुतली, ये दोनों ही उपन्यास हैं और एक विशंभर कौशिक जी का है, एक देवेंद्र सत्यार्थी जी का। उसी प्रकार देखिए फ्रेंड्स उर्वशी। अब देखिए उर्वशी जिसके लिए रामधारी सिंह दिनकर जी को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, वही ठीक है ना आपका जयशंकर प्रसाद जी ने भी लिखा था। जयशंकर प्रसाद जी का बस इतना अंतर है, ये आपका चंपू काव्य था, ये चंपू काव्य था और ये आपका प्रमुख काव्य था उर्वशी दिनकर जी का। उसी प्रकार उपसंहार। अब उपसंहार नाम से भी दो दो उपन्यास हैं जिसके रचनाकार थे काशीनाथ सिंह जी और योगेश गुप्त जी। अगला देखिए फ्रेंड्स, फिर अर्धनारीश्वर। अब अर्धनारीश्वर ये मैंने YouTube live session में भी करवाया था। एक तो है आपका उपन्यास जो विष्णु प्रभाकर जी ने लिखा है, जिसके लिए उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार मिल चुका है फ्रेंड्स। और दिनकर जी, रामधारी सिंह दिनकर जी की भी एक रचना है अर्धनारीश्वर, जो एक छोटा सा निबंध है जो आपकी एनसीईआरटी की पुस्तक में दिया गया है। उसी प्रकार अपराजिता। अब अपराजिता एक काव्य है, एक उपन्यास है। जो काव्य है वो किसने लिखा है फ्रेंड्स? रामेश्वर शुक्ल अंचल ने, जो आंचलिक उपन्यासों के लिए फेमस हैं, जिन्हें प्रेम और रोमांस का कवि कहा जाता है। और जो उपन्यास है अपराजिता, उसे चतुरसेन शास्त्री जी ने लिखा है, ध्यान दीजिएगा। अगला फिर आपका आता है असाध्य वीणा, स्वर्गीय वीणा और राष्ट्रीय वीणा। मतलब जो वीणा से संबंधित रचनाएं हैं ये किस किस ने लिखी हैं? असाध्य वीणा अज्ञेय जी की रचना है, स्वर्गीय वीणा श्रीधर पाठक जी की रचना है और राष्ट्रीय वीणा गया प्रसाद शुक्ल स्नेही जी की रचना है। तो इसे याद करना आसान होगा। ओके, उसी प्रकार विवृत, विव्रत, विव्रत नाम से तीन तीन रचनाएं हैं फ्रेंड्स, शिवानी जी, जैनेन्द्र जी, जगदीश चतुर्वेदी। तो तीनों आपके विव्रत, दो उपन्यास एक कहानी, तो एक नाम से तीन तीन रचनाएं हैं फ्रेंड्स। आगे देखिए फिर काली आंधी और पीली आंधी, दोनों ही उपन्यास हैं, काली आंधी और पीली आंधी। तो देखिए कमलेश्वर जी की रचना और प्रभा खेतान जी की रचना। उसी प्रकार अंधा युग, अंधा कुआं, अंधी गली, एक एकांकी है, दो नाटक हैं। अंधा युग, अब ये तो सबसे फेमस रचना है फ्रेंड्स धर्मवीर भारती जी की, जो महाभारत से संबंधित है, अंधा युग। लेकिन अंधा कुआं ये लक्ष्मी नारायण लाल जी की रचना है। अंधी गली ये उपेंद्र नाथ अश्क जी की एकांकी है। उसी प्रकार अंधेरे में, अंधेरे बंद कमरे और अंधेरे का दीपक, तो देखिए ये तो तीनों फेमस रचनाएं हैं। सोचिए, मुक्तिबोध जी की रचना अंधेरे में, मोहन राकेश जी जो इतने फेमस नाटककार हैं उनकी उपन्यास है अंधेरे बंद कमरे, और हमारे हरिवंश राय बच्चन जी की कविता है अंधेरे का दीपक। ओके, उसी प्रकार से देखिए जरा, देवता के गुनाह, गुनाह की देवी, गुनाहों का देवता। अच्छा बच्चे ना इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं फ्रेंड्स, जरा ध्यान दीजिएगा, देवता के गुनाह और गुनाहों का देवता उल्टा। तो गुनाहों का देवता धर्मवीर भारती जी की रचना है और देवता के गुनाह, ठीक है ना, देवेश ठाकुर जी की है कि देवताओं के क्या क्या गुनाह होते हैं। फिर गुनाह की देवी यादवेंद्र शर्मा चंद्र जी और ग्लोबल गांव का देवता रणेंद्र रांगा। तो देख लीजिए बिल्कुल एक जैसी रचनाएं, ठीक है ना। तो ये चीज आपके लिए जाननी बहुत जरूरी थी, ठीक है ना। इसको ध्यान से देखिएगा, पेपर में ऐसी कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। सभी को ऑल द वेरी बेस्ट।